दोस्तों, अगर आप एक नए यूट्यूबर हो, आपने अपना यूट्यूब चैनल बनाया और उस पर दोस्तों आप video Upload करते थे और आपका वॉच टाइम या सब्सक्राइबर वगैरह ना कंप्लीट होने के कारण आपका चैनल अभी तक मोनेटाइजेशन नहीं हुआ है, तो दोस्तों वीडियो आप बनाना बंद कर दोगे तो क्या दिक्कत आएगी या नहीं आती है, क्या दिक्कत कोई भी आ सकती है या नहीं आ सकती, ये सब मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। हाय दोस्तों, मैं हूं संदीप और स्वागत है आपका touch plus YouTube channel पर। दोस्तों आज इस वीडियो में जानेंगे कि अगर आप अपने चैनल पर वीडियो बनाते थे और आपका चैनल मोनेटाइजेशन नहीं हुआ है तो उस पर वीडियो अभी बनाना आप बंद कर देंगे, बाद में बनाने लग जाएंगे तो क्या दिक्कत आएगी कुछ या नहीं आएगी, जो भी आएगी मैं इस वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में और हम करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों अगर आप वीडियो बनाते हो और YouTube चैनल पर अपलोड करते हो तो ऐसे में आपको ये डाउट होगा कि अभी मेरा चैनल मोनेटाइजेशन नहीं हुआ है, मैं इसको छः महीने या साल भर के लिए बंद कर दूं, फिर उस पर video Upload करने लग जाऊं, तो कोई भी दिक्कत आएगी चैनल पे या नहीं आएगी, मोनेटाइजेशन होगा या नहीं होगा, तो इस वीडियो में मैं आपको क्लियर कर दूंगा। तो दोस्तों मैं अभी अपना एक वीडियो दिखाऊंगा जहां पर मैं अपने YouTube चैनल Par video Upload करता था। मैंने दो हज़ार सत्रह में दोस्तों नवंबर के समथिंग चैनल अपना बनाया था, उस पर वीडियो मैंने फर्स्ट video Upload किया था, वही दो तीन चार video Upload की थी और उसके बाद में फर्स्ट जो वीडियो था उस पर दोस्तों काफ़ी अच्छे व्यूज आए थे और उस साथ से मैं काम करता रहता तो वहाँ पर दोस्तों अब तक मेरा चैनल मोनेटाइजेशन हो जाता। लेकिन अभी तक मैंने क्या किया था कि उस चैनल पे मैंने video Upload करना ही बंद कर दिया था और इस कारण दोस्तों वो अभी तक मोनेटाइजेशन नहीं हुआ। जो चैनल आप देख रहे हो इसी चैनल की मैं बात कर रहा हूँ। तो मैं अभी आपको वो वीडियो में दिखाता हूँ, उस पर दोस्तों काफ़ी अच्छे व्यूज आ रहे थे, लेकिन अभी क्या हुआ है कि दोस्तों ऐसे में व्यूज बहुत कम आने लग गए हैं अब। तो पहले से अगर video Upload होती है उस चैनल पे तो काफ़ी अच्छे व्यूज आ जाते। तो चलिए मैं वो वीडियो आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो मैं आ गया हूँ अपने फ़ोन के वाई टी स्टूडियो में और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि जो मैंने सबसे फास्ट में video Upload किया था, सबसे पहला वीडियो, उस पर काफ़ी अच्छे ज़्यादा व्यूज आ चुके हैं अभी तक। और अब दोस्तों उस पर व्यूज आना बहुत कम हो गए हैं, दिन में कभी एक व्यूज कभी दो व्यूज इस तरीके से आ जाते हैं और पहले काफ़ी अच्छे ज़्यादा व्यूज उस वीडियो पे आ रहे थे। तो चलिए मैं दिखाता हूँ, देख सकते हो जैसे कि सबसे नीचे यहाँ पर वीडियो मिल रहा है आपको, यहाँ पर वीडियो आपको मिल रहा है, फ़ोन के कीबोर्ड नहीं काम कर रहे हैं, और मैंने यहाँ पर लगाया है काम कीबोर्ड नहीं कर रहे हैं, ये थंबनेल मैंने थंबनेल मैंने लगाया है। इस पर पहले दोस्तों काफ़ी अच्छे ज़्यादा व्यूज आ रहे थे, तो चलिए मैं दिखा देता हूँ कितने अच्छे ज़्यादा व्यूज बीच में भी आने लग गए थे। तो इस वीडियो पे हमने क्लिक किया। इस वीडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर व्यू मोर पे क्लिक कर ले रहे हैं और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो अभी अड़तालीस घंटे में इसके साथ इस वीडियो पे सात व्यूज आए हैं और वॉच टाइम एक सौ तेरह घंटे अट्ठाईस दिन में एक सौ तेरह घंटे का इस वीडियो पे वॉच टाइम मिला है और अट्ठाईस दिन में उन्यासी सेवेंटी नाइन व्यूज मिले हैं इस वीडियो पे। और डॉलर वगैरह अभी मोनेटाइजेशन ही नहीं हुआ चैनल, तो डॉलर वगैरह का तो कोई चांस ही नहीं बनता है। तो चलिए मैं अब इसका दिखाता हूँ पूरा वॉच टाइम, पूरे व्यूज दिखाता हूँ आपको कितने व्यूज मिलते थे इस वीडियो पे। तो व्यू पे मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पे करता हूँ लाइफ टाइम। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पे ये ग्राफ कितना हाई गया है, देख सकते हो 400 के ऊपर भी एक एक दिन में व्यूज इस वीडियो पे मिलते थे। तो दोस्तों जब ये वीडियो सर्च लिस्ट में था, वायरल था, जब इसके बाद में और भी video Upload करता रहता मैं, तो शायद अब तक मेरा चैनल मोनेटाइजेशन, मेरे चैनल पे मोनेटाइजेशन अप्रूवल मिल जाता। क्योंकि दोस्तों इसमें ऐसा होता है कि जब कोई वीडियो वॉच करता है तो दोस्तों पूरा वीडियो अगर वॉच कर लेता है तो उसके बाद में आपके वीडियो दो तीन और दिखने लग जाते हैं। तो एक वीडियो वॉच करेगा तो दूसरा अगर दिख जाएगा तो वो सामने वाला दूसरा वीडियो भी वॉच कर लेगा, तो आपका चांस ज़्यादा बन जाता है, वीडियो आपके ज़्यादा वायरल हो जाते हैं इस चक्कर में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे कि आप अगर यूट्यूब पर काम कर रहे हो तो अगर आपका एक वीडियो वायरल हो जाता है और उसके बाद में आप काम करना बंद कर देते हो तो ये बहुत गलत चीज़ है। आप करते रहिए, बाद में पता नहीं दोस्तों क्या होगा क्या नहीं होगा। अब देखते हैं दोस्तों मेरे चैनल के साथ भी क्या होता है, मेरा चैनल कब मोनेटाइजेशन अप्रूवल मिलता है कब नहीं मिलता है। तो अगर ये भी आप भी जानना चाहते हो कि मेरे चैनल को कब मोनेटाइजेशन अप्रूवल मिलेगा, कब मेरे चैनल के साथ क्या होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके एक बार ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए, ताकि मैं जब भी ऐसे ही video Upload करूं आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।